एलो डियर स्टुडेंट्स अवाई यू वाल वेलकम बैक डियर स्टुडेंट्स अठमी क्लास ते गणित विशे ना सबंदित सैशन विच सारे आंदा स्वागत है ते प्यारे वद्यार्थियों जिमें के तो आनों सारे आनों पता है कि असी चैप्टर 11 जिसना नाम है खेतर मिती हो कर रहा है ते वद्यार्थियों इस विच अज असी एकसाइज 11.4 ठीक है इस चैप्टर न वग्गे बताओ दे हो ए 11.4 एकसाइज आज जसी करन जा रहे हां ते वद्यार्थियों इस सारी एकसे एकसाइज जो असी प्रिवियस शेप्स जिना वि समा सकती है उन्होंसी की करये आदा वालियम और रिलेटेट से थारी एकसाइज करनी है यह गंपूले याद करन तो बात फिरसी कड़ियो तो प्यार्थियों आपना तीम है आरी ले लिख रखेंगे क्यम्कि अध्य कर लेने बस असी वॉल्यम वारे ही जानना हे गा दिखो सब वध्यारतियों जहीं करफ्ड एरिया स्पिस करिए नियाद हुए ट्वार मुलां होगा है फ्रॉपलास अमसद्व आल pillars इस एन फर्मीलास तिक खए्यों आज तर्षा टॉपीक है लंवथे आपन बेस्टन स्पार्मूला होते हैं ज़्या-फ़त्थ ठीक है याद रखना है कि क्यूबाइड दा यानि के कना आवदा वॉलियम जड़ाया ओ कितना हुंदा लंबाई गुना चड़ाई गुना उचाई ठीक है कही वह लेकिया बेस दा तो अनुए थे खेतर फल जड़ाया वह भी लिखदन देया के लूँ ऐसी कितना लिखोंगे क बेस जानिके अदा आर अदा आर मतलब बेस लिख लो दा खेतर फल खेतर फल मतलब एरिया ओके इंटू एदी उचाई ठीक है इवी फार्मुला जड़ाया आयतन ली हुदा है फॉर्दी क्यूबाइड ठीक है उस तो बार सैकेंड हैगा क्यूब क्यूब नूँ बच्चे प्रिविएस वीडियो देवेचे दे नाल दे स्वाल किते सिगे टोटल सर्फिस एरिया एदिन आल में तहुं दस्या ही बहुत इंपोर्टेंट साम सिगा 11.3 एकसाईज वेच तिक्स ए स्केर ठीक है इस फार्मुले देन आल सी हो फाइंड आउट किता सिगा ठीक है इसाइड मतलब थे पुजा जड़ी है फाइंड आउट किती सी टोटल स सर्फिस एरिया ओदे विच्छे दिता होया सी तो अन्हों छेसो ठीक है याद करो थे वदे आर्थियो फिगर जड़ी है ओ है राइट सर्कुलर सिलेंडर यानि के विलन ठीक है ते वेलन दा बच्चो जिटा आयतन है उ किस तरह कर देया आयतन किता हुंदा अदा अदा आर पाई आर एच कि तो तिनो फार्मूले जड़े हों तुसी नोट कारलो पहला फार्मूला जड़ाया है उपर लिख देता है कि यूब ली किया घया एक यूब दे राइट सर्कुलर कोन ली फार्मूला होएगा पाई-यार स्केर एच ठीक है इना तिनों फार्मूले दे बेस तो आओ इना बारे भी डिसकस कर लाने है एक्चल वेच याद रख्यों जड़े आइतन दी काई ठीक है आइतन दी काई जड़ी है वो की होगी आइतन दी काई जिमें कैसी होनी करना आवदा खेतरफल गड़्या आइतन गड़्या सी वदा फार्मूला ओ की सिगा लंबाई ग बराबर होन करके काता जड़िया ने एड होजन गिया होजेगा मीटर क्यूब तो आइतन हमेशा सी मीटर क्यूब दे विच फाइंड आउट कर देया एदी मूल मात्री काई है ठीक है और होर यूनट केड़े हो सकते ने ओ बिच्चे हो सकता है वन जिदांके सैंटीमीटर क यूब ठीक है एए यूनट हो सकते ने इतनी बच्चो एक यूनट तुसी सुने होएगा लीटर बारे सुने होएगा लीटर जड़ाया उन्हों आइतन है लीटर विच भी मेर हुंदा है जो के द्रवा लिए जां फिर गैसी यूज़ कर देया ठीक है ति इतनी बच्चों कि आख देहां सी आइतन आख देहां किसे वीवस्तु दा ओके आइतन मीन्स वालियम ठीक है तो किन्नी कपैस्टी है कि किसे ऑबजेक्ट देविच और कोई आबजेक्ट ये दूसी पानी होगे था किन्नी बच्चों पूरी ताक उन्हों पार सकते है ठीक है आम दोर्ते लीट्र एक लीट्र एक लीट्र तेल ऑईल जिंदांके सरों धाटेल जब कोई हो रॉयल थैज वेश्टा लेक्ट्र एक लीट्र की आपस वीच वी असी रखली लेशन है वो लेक्त लून ए चमेंगे जैसी वान सैंटी मिट्र क्यूब दी गाल गुरिएये ते वच्च उस्तो बाद इसे तरहीं बच्चों जे एक लीटर दी काल करिए, वान लीटर दी, वान लीटर वेच एदा मतलब किने थाउजन्ट सैंटी मिटर क्यूब होनगे, ठीक है, मिली लीटर दे वेच वानों सारे नूं बता है कि वान लीटर जिडा है, उस्तो बाद वान मिटर क्यूब दी काल करिए, तह वान मिटर क्यूब दे वेच एक दे नाल छे सिफरा, ठीक है, छे सिफरा सैंटी मिटर क्यूब जड़ाया, एवन मिटर क्यूब दे इक्वल होएगा, इस सारे यहां रिलेशन तो अनूं सारे बच्चा नूं पता हूँ, ठीक है, इनूं सारे ने याद रखना हैगा, ठीक है, कोई ओखा काम नहीं है, राम नाले याद हो जान दिया ने, ठीक है, यहां इस यूर एक्साइस नूंबर 11.4, तो एरे बद्यार्थियो, इस एक्साइस दा फर्स्ट सामजिटा तोड़ी स्क्रीन ते फ्लैश हो रहा है, यह है, गिवन ए स्लेंडर, स्लेंटरिकल ट कि मतलब tos की और किया है कि सिलेंडरीकल टैंक है, उस सिलेंडरीकल टैंक से किंनी वस्तु आ सक दिया, ठीक है, पता करना है कि इस विच किंना पानी जड़ा है और रखया जा सकता, उसलिए बच्छों असी की फाइंड करांगे, मतलब पैलली टडिली एपवालियम करांगे पॉलियम दा मतलब आइतन तो इदा आंसर तुसी की लिखूँ के आइतन इंगलीश मीडियम वाले बच्चे एदा आंसर पॉलियम लिखने ठीक है उस्तो बाद बद्यार्थियों अगला है इस दा प्लस्तर करना ली लोडिन दा सीमेट ठीक है एदा प्लस्तर करना यह थे राइटू प्लस तरिट तो बच्चो एदे वेच्छ आसी किया जदी सता दा खेतरफाल जड़ाए ओसी फाइंड आउट करागे तो बाद भी आर्चियों इस विछले पानी नाड़ परे जानवाले छोटे टैंकां दी संख्या ठीक है ठीक है छोटे टैंक दी संख्या एदे यह अंशर है गहीँ है पहले question दे, आओ, दूसरा question कर दे, दूसरे सामधे बेच बचो यह जो situations देतीया हुई यह ने बेच, ठीक है situation यह है कि दो बेलन दते ने, एक A बेलन दता है, दूसरा B बेलन दता है, पहला बेलन तो अड़े सामने हैगा, इदे विच की है, इदे विच जड़ी उचाई है, ओ है गिया बिचो 14 cm, पहले बेलन दी, ठीक है, उचाई की नहीं दती है, 14 cm इते गिवन है गिया, ते एदा बिचो व्यास स साथ संटी मिटर है, ठीक है, दूसरे विच की की ता, ते विच व्यास नो बदा देता, ठीक है, व्यास मतलब के डा म सव क्टाया आख़ी 7 cm कर देता, मतलब, भरस कर दती है ठीक है, ते डा मेंटर क्टाता, ते हाइट जड़ी है, ओ की कर दितИ पहले केस दे विच बदाई कोशन किया कोशन एक डोनों वेलना है आईतन पता करदे हुए इस दी पताल करो चांच करो कि जादा आइतन वाले फेलन दी 17 सवर यह जाताक। थाल पूस्य लगारी QC było is a Torah PHIL को में जाएं स्वॉल्फ कर दें तो सब्टो पहला आछीं की करांगे ईरे विछ सिचवेशन नी लेरा लानीहा के पहला फेला इस है ओठ विलन है गा e чтоб इस तो अर्ध व्यास जड़ा या ओ देखना पहेगा सो नो किना आना है अर्ध व्यास तो अनो पता है अर्ध व्यास जिन्हों सी आरना रिप्रजेंट कर दे हैं अर्ध व्यास ना मतलब हुदा डिए किनıyı Αइट किनी देती है हाइड दिती है वद्यारति हो एच जनू लिखांगे वं दृति है 14 cm ठीक है थे 99 वट अडले मार्ला है मृद वालिम अफ बार एक कोड़ आरatiques 5 रह बार स्क किया सेवन बाई टू टू टाइमस ठीक है दो बार लिखांगे इन्टु एच जड़ी आइदी 14 सेंटी मिटर ठीक है ठीक है तो तु दुनी 14 एथा इदी रहा कट गया जाइए ग्यारागुना साथ गोना साथ ठीक है सत्तु साथ नंजा नंजा दी जोसी ग्यारा नाड मल्टिप् बिलन थे खिक है और शीकाल करांगे सिचुवेशन सेकेंड सेकेंड सिचुवेशन दे विच की है वी दा अर्ध व्यास बीज़े विच की है भी विचो दूसरा बेलन है ठीक है सैकेंड वी लिफ्यास किना आएगा 14 बटा दो बराबर साथ संटीमेटर ठीक है वह दे विचे इदा व्यास जड़ाया हो किना देता है व्यास देता है थे 14 cm ठीक है इसे तरह बचो बी दी उचाई ठीक है बी उचाई मतलो हाइट आफ बी ओके देखो लाएगी चाई दा फार्मूला बचो चाई दी वैल्यू किनी देती है 7 cm ठीक है पून असी कड़ना है बेल लान है बी सेंटीमिटर है तो बद्यारतियों पाई दी वैल्यू बाई बटा साथ मुल्टिप्लाई बाई सेवन हो सी दो बार लिखांगे इन्टू एच जड़िया हो 14 है ठीक है सेवन ना सेवन इती एक काट रहाने तो 22 इन्टू 7 इन्टू 14 ठीक है वैन यू मल्टिप्लाई देम इस बच्चो 170 सेंटीमिटर क्यूव आजेगा ठीक है तो एदा मतलब क्यों गया इदा आइटन जड़ा है ऊंचादा आ रहे है ठीक है तो आइतन बार यह गल होगी होना सी गल कर देया जेकर एही वेलन ठीक है दो सिचवेशन सेंगे पहली सिचवेशन दे वेच फिक इतना सी इदा विलन में दुबारा बना देना थे ठीक है एदे विच जड़ा इदा व्यास सीगा सेवन सीगा ते हाइट जड़ी हो चौदा सी उस तो बार जड़ी सैकेंड सिचुवेशन आओ वेच ज़ी हाइट नूगता आता लेकिन व्यास जड़ा है वो बदा देता वो किना आ कोल सता दाखेतर फल ठीक है सता दाखेतर फल क्योंकि एजड़ा है विलन रूपदे विच एगा इट मीनस सिथे फार्मूला ब्लाया कोल सता दा खेतर फल 2Pi r into r plus a लगेगा ठीक है फोल सता दाखेतर फल मतलब किया टोटल सर्फेस एरिया एक है सर्फेस एरिया ओफ ए that will be equal to 2 into by 7 into r the value इत्थे किनी आई गया 7 by 2 into इत्थे किया जएना 7 by 2 प्लस hide किनी है 14 ठीक है hide किनी सी 14 से गी ठीक है तो ये सारे यह values put कर दे होए हो न से यहनू पहला solve करांगे ठीक है करना कोई ओखा काम नहीं इत्थे किया टू ना टू कर जाना सैवन ना सैवन कर जाना 22 इन्टू इत्थे बिचो सैवन प्लस 28 डिवाइड बाइट टू ठीक है लसे हम लाके दूसे इनों solve कर लेना है तो 11 दूना बाई यह दिना कट रहेने 11 multiply by 35 ठीक है 11 दी 35 देना जोनों multiplication करूंगे यह आजएगा बच्चे 385 सैंटीमिटर स्केयर ठीक है तो यह आगा पाई capital आर इंटू इत्थे एच जड़ी है capital आर इंटू एच एच बच्च असी एची मन्या सी थे तो मैं एची दुबारा लिख देना ते टू इंटू इत्थे किया ज़िए ना 22 बाई 7 आर किना से का आर एदे विचाड़ना बच्चो 7 ठीक है तो साथ जमा साथ एदे व multiplication करूंगे यह आगया 616 cm स्केयर ठीक है सेंटी मिटर स्केयर एरिया दे केसे वेच आया ठीक है ते वॉलियम जड़ा सिगा ओ किना आया सी 509 ठीक है 509 पहले केस्ट दूसरे केस्ट किना वॉलियम आ रहा सी 1070 इट मीन्स वी बेलन दा वॉलियम भी जादा है ते कुल सता दा खेतरफल भी जादा है 600 cm स्केयर ठीक है तो एसी बच्चो फर्स्ट साम आओ होना सी नेक्स्ट साम जड़ाया ओ करन जा रहे हैं जी बच्चे थर्ड साम की है थर्ड साम दे विच्च सी की की फाइंड दी हाइट ऑफ दी क्यूबाइड फूस बेस एरिया इस 180 संटीमिटर स्केयर एंड वॉलियम इस 900 संटीमिटर क्यूब ठीक है एजी है बच्चो पर एदे लिए तो अनू पता होना चाहिए क्यूंके कनाव है तो कनाव दा आयतन ठीक है कनाव ता अनू में सिंसे अदा अधार ता केतरफल ठीक है अदार्दा केतरफल गोना उचाही है मतलब फार्मुला तो अनू पता क्यूबॉइड दे केस देविच से लैंस इंचु ब्रेट्स इन्टू इंटू हीट हुंदा है लैंथ इंटू ब्रेट्स चड़िया ओधा आदा दार्दा केतर पहल किन ना देता है 180 ठीक है इन्टू हाइड दूसी find out करनिया है मालो haiट है डॉलिमाफ क्यूब आइड गिना देता है 9900 ठीक है सैंटीमीटर क्यूम ऐ और ए विचो सेंटीमीटर स्केयर सेगा इता या ना कट जाना है तो हाइट किता निकलेगी नाइन हंटर डिवाइड बाइटी एक जीरो ना एक जीरो कर देना है नब्बे नो जो तुसी ठारा ना डिवाइड करूंगे तो बिच्छे ठारा बंजा नब्बे होंते ने तो ए बन गया पांच सेंटीमिटर एदा आंसर आजेग ढाओ है ठीक है आवड वे सारे दिक्छान याद हो गया आदे युदर होंद देविए एक या झाली जो चैनठीमिटर सिसेंटीमिटर इंट senior सेंटीमिटर ieंटी تمिंटर भिट doinभिवाएड तीक है ये याद रखना न, चुनद्धन है। चुड़ाई थे उचाई करमबार देती हुई है ते बचो इस कना आव दे अंदर पुझ बाले शे पुचा वाले ठीक है शे सैंटीमेटर पुझा वाले मतलब के इदे विच असी किन्ने कना आव जड़े कान जड़े आव राक सकते हैं जेदी एक पुझा किन्नी है छे सैंटीमेटर है शे सामवाले छे सैंटीमेटर पुझा वाले किन्ने काना नों रख्या जा सकता है एदा मतलब असी कड़नी है गेंड़ती गेंड़ती मतलब के नंबर नंबर ओफ पॉल cubes ठीक है तो number of small cubes नूँ कड़न दा formula की हुएगा बच्चो cubes दी गेंटी जड़िया है number of cubes ओके दा find out कोड़ोंगे काण दी कणा दी गेंटी चोटे कणा दी गेंटी एदे बराबर आएगी ये बच्चो आएगा कनाव दा आइतन ठीक है कनाव दा आइतन डिवाइड बाई कांदा आइतन कांदा आइतन कांदा आइतन ठीक है means we can see volume of cuboid divided by volume of cube ठीक है so this is the formula और इस फार्मूले दी बिसीच से ही असी बच्चो अनसर रिड़ा हो कर देना है वालियम आफ बच्चे सच्च क्यूब बच्चो उत्थे लेगता है वालियम आफ क्यूब अ क्यूब कि आएगा तो नों ताली दी दासना गुणा गिती तहा चारसो पजा एधे वेच च्छोटे क्यूब हो आ सब देगेगा क्योप प्यूब है ठीक है इना देवेच एक यूबोट जढ़ा सी ना क्यूबद देवेच एधना में च्छोटे चारसो पजा ओ वह आ सक देगे हैं सो दिस इस वाज आर साम नंबर फोर और वदियार्थियों फिफ्ट साम कर देया इक इस तरह दी वेलन दी उचाई पता करो जिस दा आयतन वान पॉइंट फाइव मीटर 1.54 मीटर क्यूब होए ठीक है ते इस दी अदार जड़ा है अदार दा वदियार्थियों जड़ा अदा साथियों फाइव मीटर क्यूब कैम वॉल्यम आफ़ लेंडर वॉल्यम आफ सिलेंडर डाटीज इस इकल टू वन पॉइंट फाइप और मीटर क्यूब और दिट्चो इदा डायामेटर जडा है डायामेटर ऑफ बेस दैट हीं वन फॉर्टी संटीमिटर इथे मिटर है करना लिक तो 90 कट की 1.4 मीटर इथे डामेटर आजेगा फॉन न सीथ हो इदा रेडियस कट लेना रेडियस ना मतलव अर्द व्यास ठीक है अर्द व्यास लिए बिचो कि आएगा डामेटर बटा दो डामेटर 1.4 एथा अपटब दता यह 0.7 मीटर बिदा किया जेगा रेडि वॉल्यम वॉल्यम ऑफ स्लेंडर के देव राबर हुंदा पाई यार स्केयर एच ठीक है तो सी एच दी वैल्यू डिडिया हो फाइंड आउट करनी है वॉल्यम में इत्वान पॉइंट फाइप फॉर इक्वल टू पाई दी वैल्यू बाई बटा साथ हुना आर जीरो पॉइ देना टू जीरो लगादो एदा मलवा दास नाल जड़े मतलो दास गुणा दास हो गया सो ना सो ए कट गया तो एक्सो चरंजा बराबर आगाए वाई गुणा एच एच सेवन इंटू एच तो बढ़ियार थी हो एन उसी होन यह में सॉल करना है देखो बाई गुणा साथ यह भी एक सो चरंजा हुंदेने इस एक सो चरंजा दी एक सो चरंजा देनाल हो जाएगी दिवीजान वह आंसर आजेगा एक एना मतलो हाइट जड़िया थी वन मीटर वहेगी ठीक है तो हाइट एधी किनिया आगी एक वीटर ओके तो दियार थियो एच इस इन दी फार्म whose radius is 1.5 meter and length is 7 meter find the quantity of milk in a liter that can be used that can be stored in the tank मलब कि एक दोददा टैंक है जो के वेलना का रहा कारदा है ठीक है एदा बिच्छो अर्थ व्यास जड़ाया हो तो अन्हों देता हुआ अर्थ व्यास किनना देता है अर्थ व्यास बिच्छो इते हैगा 1.5 मिटर ठीक है अर्थ व्यास किता हुआ एदी कुछाई जड़ी ऑओ बच्छो है गी है 7 meter ठीक है डावन व्यास तता हुए इसे टैंक वीच परे जां सकनवाली दो दी मात्रानू लीटरा वीच पता करना है विचे लीटरा वीच हो ठीक है व्यार्थ यार्थ यानिक रीडियस वो दिता है 1.5 मीटर, चाही मतलब हाइट, वो दित्ती है 7 मीटर, ठीक है, उस्तो बार बार भीचो एदा असी वॉलिम करना है, वॉलिम मतलब आयतन, ठीक है, वॉलिम टैंक दा, की लिक्वुंगे, टैंक दा आयतन, ठीक है, जो के द्यारत वे थे पाई, आर स्केर, एच फार्मुला लाग जाएगा पाई दी वैल्यू बाई बटा साथ आर किनना होएगा साथ गुणा साथ एच दी वैल्यू आ जोगी 1.5 ठीक है तो 7 ना 7 कट जाएगा बच्छो जो दुसी यह नूँ सॉल करूंगे आएगा 19.5 मीटर क्यूब ठीक है 19.5 मीटर क्यूब ते बद्यार्थियों से पड़ेया सी के 1 मीटर क्यूब दे वेच हजार लीटर हुंदेने ठीक है और 6, 7 हम नंबर कर देया बच्छो अगर एज क्यूब दी यह सी डवल कर दिये तो हाओ मैनी टाइमस दी सर्फिस एरया विल इंक्रीज है और हाओ मैनी टाइमस दी वालिम विल इंक्रीज मतलब कि यह है तो आडे कोल एक अेट से की हैगा Qube है ठीक है Qube है और Qube दा विचो जे ऐसी Edge Edge माल लो ये देवे चो असी A माल लेने है ठीक है एक Qube हैगा इस Qube दी Edge Length चड़ी है असी A माल लेने अभी A, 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 B, A ठीक है यानि के ए वद्यार्थियों दी लंबाई चड़ाई ते उचाही सारी बराबर हुनी है Quesion दे accordingly किया कि जेकर तुसी Ace Qube दी Length चड़ी है जा Edge Length हो कि ये डबल गरदन देओ ठीक है ता फिर उदा Surface एरिया की में चेंज करेगा ते वद्यार्थियों इस दा आइतन की में चेंज करेगा ये तुसी Find Out करना आएगा Quesion दे आनो समयलो ठीक है हुना ते वादा ही है देखो वादा ही हो रहा क्योंगे चोटा चोटा क्यूब हैगा क्यूब तो एक किया बड़ा क्यूब बन गया जो दी Length चड़ी है जा Edge Length चड़ी हो डबल कर दती है ठीक है डबल करन दे नाल ही volume जड़ाया वी चेंज होजेगा सर्फिस एरिया भी चेंज होजेगा पर किन्ना होना है आओ इस बारे जान दे हां तो वद्यार्थियो सब तो पहलना तूसी किया है Edge of Cube ठीक है Edge of Cube जड़िया हो सी A मनलने ठीक है ते वद्यार्थियो यह एज़ आफ Cube हो गया ते टोटल सर्फिस एरिया मैं थे इदल फेस एरिया ठीक है ओ की होंदा है 6a² सारे वद्यार्थियों नों पता है ठीक है कूंकि एक स्केयर शेप ओनकर के एरिया a square होगा 6 total face है इने तो 6 a square एदा फार्मूला हो जएगा ठीक है इदे बिचो एदा volume जड़ा है इसे volume जड़ने के first cube हो जड़ा होगी हो जगा उदा फार्मूला तो उन्हों सारे उन्हों पता है a cube होंदा है ठीक है उन्हों दूसरी साइड जाने है इदर बिचो उसी edge length है दी किन्हीं कर देती edge of cube ठीक है edge of cube होदी length जड़ी हो किन्हीं है edge length भी लिख सकते हो edge length of the cube that is equal to 2a ठीक है किन्हीं होगी 2a होगी तब द्यार थी हो total surface area ठीक है तो 2a स्केयर तो दो दूनी चार आ गया बच्चो 6a स्केयर 6a स्केयर औरीजनल एरिया से इन्हों सी surface area इन्हों सी की माल लेने आ इते capital e dash a माल लेने ठीक है तो capital e तो a वाला e dash रिडाया four times वद्धू हो जएगा ठीक है वद्ध जगा ठीक है four times वद्ध गया surface area वॉलियम किन्हा बदना है volume बारे भी गल करना नहीं है जड़ा volume है जानिके आइतन है वी डैश हो किन्ना होएगा क्योंकि length double हो गई है तो दियार्थियो दो दूनी चार दूनी आठ ए आठ गुणा वाद गया ठीक है किन्ना eight times of volume ठीक है volume वी मतलब कि first जड़ा cube सिगा ठीक है तो दियार्थियो वाद वालियम वेच आठ गुणा वादा हो गया तोटल सर्फिस एरिया वेच चार गुणा है थे बादा हो रहा है ठीक है तो एस साम नंबर साथ आउ दियार्थियो हो नसी कर देया साम नंबर eight एस अटा लास्ट साम हैगा यह दे विच किया water is pouring into cubical reservoir at the rate of 60 liter per minute ठीक है इफ दी volume of the reservoir is 108 meter cube find the number of hours it will take to fill the reservoir अंदर साथ लीटर प्रती मिनट प्रती मिनट ठीक है कि एक मिनट देवेच साथ लीटर हो देवेच टेंक देवेच पानी पानी पहा रहा है ठीक है टेंक किडी शेप देवेच हा तो पहला है यह देवेच कि यह पानी डिगर आयता ठीक है तो टैंक दा आयतन है तो अनों देता होया एक सो आठ बीटर क्यूब पता करो कि इस टैंक नूँ पर अली किने कैंटे लगन गे ठीक है तो सब तो पहला मिचो टैंक तैंक दा आयतन ठीक है मेंस यह दा वॉलियम जिडाया वॉलियम ठीक है वॉलियम आफ टैंक दैट इस इकल तो वान सी रो एट मीटर क्यूब ठीक है मिटर क्यूब आया तिस हानू पताए एक मीटर क्यूब देवेच हजार लीटर हों देने, पहला गामे थे ही करना पोगा, बिकॉस, वान मीटर क्यूब इस इकल टू थाउजन लीटर, एदा मलला हो यहनू थाउजन ना सी मल्टिप्लाई कर देना, इनने लीटर बन जेगा, वान सीरो एट, देनाल, थी जीरो, इस इस दी अमाउंट आफ दी वॉलियम आफ दिस टैंक इन लीटर, ठीक है, लीटर दे वेचे यह साठा वॉलियम आ गया, फोन कोश्चन है यहां, कि साथ लीटर प्रती मेंट वेच पानी जड़ा है, टैंक वेच पानी दिग रहा है, ठी साथ लीटर प्रती कैंटे वेचे किनना डिगेगा, कैंटे दा मतलव आर्ज ठीक है, वेच पानी डिग रहा है, ओ किनना हो जुगा, ओ तुसी किन्दा कर दूँगे, साथ नू, साथ नाल की कर दूँगे, कुना कर दूँगे, यह आ जाना विच्छो छती सो लीटर, ठीक ह है, क्यों किता है, क्योंकि इदे वेच, आनू, कोश्चन दे विच की पुच्छा सी, कि एक कैंटे वेच उनू, किनने कैंटे लगणगे, ठीक है, किनने कैंटे लगणगे, इसकार के, इदे विच तो आनू पुच्छा किया है, कि टैंक नू परन विच किनने कैंटे ठीक है तो दियार्थियों इन्हों फिर जड़े किनने किनना समा लगूगा और समा जानी के टाइम पूरा टैंक पर अन्हों किनना टाइम लगूगा एक कंटे वेचे छती सो लीटर जड़ा पाणी एदे वेच डिग रहा हैगा तो टोटल हो दी कपैस्टी है गिया एक लाख आठे जार देरफोर असी कि करांगे इना दोना दी डिवीजन करतागे डिवीजन करांते है जीरो ना जीरो काट रही है तो एदा मतलब इथे गिया ती कंटे जड़ेया ओ लगने हान एस टैंक पूरी तरह पर अले जे दे वेच पाणी जड़ा डिग रहा सी छती सो लीटर एक केंटा प्रती केंटा ठीक है जालना शाठ लिटर प्रती मेंट दी दारना घा तो उनू दितता सी तसी एक मेंट च शाठ लिटर दे छती सो लीटर एक केंट ड़े जड़र खे खे ठीक है तो अगले विडियो लेक्चर दे वेचर सी अगली एक्साइज रिडियां अगला चैप्टर जिडाओ करांगे ठीक है थैंक यू बिच्चे थैंक यू सो मच इना सारे सामनों दूस्के अपनी अपनी कॉपी देव पर लिख लेना हैगा ओके बिच्चे थैंक यू